This news is sponsored by Shaheed Lakhvir Singh Heera charitable एवं एजुकेशन सोसाइटी मैरा। सोसाइटी का एकमात्र उद्देश्य समाज सेवा। नमस्कार, हिमाचल अपडेट में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हमारे साथ पलौड़ा पंचायत के नवनिर्वाचित प्रधान रघुवीर सिंह भाटिया जी मौजूद हैं। ये बतौर एसबीआई में मैनेजर पद से रिटायर हुए हैं और ये इलाके में एक मिलनसार शख्सियत के रूप में इनकी पहचान है और इसी बलबूते पर आज ये प्रधान पद पर निर्वाचित हुए हैं। तो आज हम इनसे रूबरू होंगे और इनसे बात करेंगे कि वो मतदाताओं को क्या कहेंगे, उनका अपनी जीत का श्रेय वो किसको देंगे और उनकी भावी योजनाएँ क्या क्या होंगी। तो प्रधान जी, आपका हिमाचल अपडेट में स्वागत है।
सर्वप्रथम तो मैं आप सभी का आपका धन्यवादी हूँ हिमाचल अपडेट न्यूज़ का और हिमाचल सिटीज़ का।
तो प्रधान जी, आप इस मौके पर अपनी जीत का श्रेय किसको देंगे मतदाताओं को?
ये तो मतदाताओं का ही कोई दूँगा मैं श्रेय, बाकी इसमें मेरे परिवार का, मेरे भाई का बहुत ज़्यादा योगदान रहा और हमारे गाँव के बुद्धिजीवी लोग जो हैं उनका बहुत ज़्यादा योगदान रहा।
तो इस मौके पर आप मतदाताओं को क्या संदेश देंगे?
मैंने जो कंपेन के दौरान वायदे किए हैं मैं उनको पूरा करूँगा। मैं सुबह दस बजे से लेकर के दो बजे तक पंचायत कार्यालय में उपस्थित रहूँगा। तत्पश्चात जो हमारे सीनियर सिटीजन हैं, अगर उन्होंने कोई पेपर वेरिफिकेशन करानी है वो नहीं आ सकते हैं, वो मेरे को कॉल करेंगे, मैं उनके पास उनके घर द्वार पहुँच करके उनकी सेवा करूँगा। मेरा उद्देश्य केवल मतदाताओं की सेवा करना है।
आपकी क्या क्या भावी योजनाएँ होंगी?
सर्वप्रथम तो मैं गाँव के बुज़ुर्ग और जो बुद्धिजीवी लोग हैं उन सभी को मान सम्मान दिया जाएगा। एवं मेरा जब मैंने ये चुनाव के लिए सोचा था तो मेरे दिल में एक उमंग थी कि अब मैं सेवा, बैंक की सेवा से कार्य मुक्त हो चुका हूँ और अब मैं लोक सेवा करना चाहता हूँ, जिसके द्वारा अगर जैसे कि अब मेरे को मौका मिल गया है तो मैं रास्तों का निर्माण, जैसे कि सोलर लाइट्स और हम सरकारी योजनाएँ जो हैं, उनको सुचारू रूप से चलाने के लिए लोगों को एजुकेट करूँगा और महिलाओं में जा कर के महिलाओं को शिक्षा का महत्व बताऊँगा कि शिक्षा जो है केवल एक ही हमारे पास यंत्र है, जिसके माध्यम से हम जितनी भी हमारी सामाजिक बुराइयाँ हैं, उनको हम दूर कर सकते हैं। एवं मैं बुढ़ापा पेंशन समा, सामाजिक सुरक्षा पेंशन, विधवा पेंशन के जितने भी कागजात होंगे, वो यहाँ पंचायत कार्यालय में कंप्लीट करके संबंधित कार्यालयों में मैं स्वयं जमा कराया, करवा करूँगा। और साथ में जैसे कि आजकल बेरोज़गारी बहुत है तो मेरा ये प्रयत्न रहेगा कि मनरेगा के माध्यम से गरीबों को ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार दिलाया जाए और गाँव का विकास भी हो सके। शिक्षा प्रसार के लिए मैं एक लाइब्रेरी का प्रबंध कराना चाहता हूँ और ये मेरा प्रयास रहेगा कि मैं इसमें कामयाब हो जाऊँ। सभी कार्यों को, सभी कार्यों में गुणवत्ता वो पारदर्शिता मेरी प्राथमिकता होगी। मेरा सपना है कि ये पंचायत आने वाले समय में एक आदर्श पंचायत बने और एक औरों के लिए एक मिसाल हो, ताकि भविष्य में लोग चुनाव में जाने से पहले कोई अपना विज़न दें, ताकि आने वाले समय में हमारे गाँव की खुशहाली, हमारे गाँव में कोई किसी प्रकार का नशा, और मैं ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मेरा केंद्र अपने शिक्षा तो होगी होगी, पर शिक्षा के साथ साथ में जो आजकल हमारे नवयुवक नशे की ओर जा रहे हैं, उनको समझा करके या जो लोग कोई नशे का अगर कोई कारोबार करते हैं तो उनको भी समझाया जाएगा। मैंने अपने विज़न डॉक्यूमेंट में ये भी ये भी कहा हुआ है कि जो मेरे को मानदेय मिला करेगा, उसको एजुकेशन के ऊपर, गरीबों की बीमारी के ऊपर, या कोई ऐसा पीड़ित हो जिसको पैसे की ज़रूरत हो, उनके ऊपर खर्च किया जाएगा।
ये थे हमारे साथ पलोहड़ा पंचायत के नवनिर्वाचित प्रधान रघुवीर सिंह भाटिया जी, जिनका बहुत ही अच्छा विज़न है। उन्होंने कहा है कि मैं अपनी पंचायत में चौमुखी विकास करवाऊंगा और जो अपना मानदेय है वो मैं गरीब लोगों की मदद पर खर्च करूंगा। ये एक बहुत बड़ी बात इन्होंने कही है और इनका ये भी विज़न है कि मैं अपनी पंचायत को नशा मुक्त पंचायत बनाऊंगा और इसके साथ साथ जो अपने विकास कार्य होंगे, जो भी विकास कार्य करवाए जाएंगे, उसमें गुणवत्ता लाई जाएगी और उसमें पारदर्शिता भी लाई जाएगी, ताकि उसमें कोई किसी प्रकार की गुंजाइश ना रहे। इसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि मनरेगा योजना के साथ तहत लोगों को रोज़गार दिया जाएगा, जो लोग बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार दिया जाएगा। इसके साथ साथ इन्होंने कहा है कि शिक्षा के प्रसार के लिए वो पंचायत में एक लाइब्रेरी की भी व्यवस्था करेंगे, जिसमें कि बच्चे फ्री टाइम में वहाँ जाकर धार्मिक या दूसरी किताबें जो पढ़।